राम राम दोस्तों एक बाद फिर से आपका स्वागत है आपके अपने प्रिये चैनल बोलती बुक्स विथ अंजली में और आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ पार्थ 9 जिसका शीर्शक है राम और सुग्रीव तो आएए शुरू करते हैं राम और लक्ष्मन का अगला पढ़ाव रिश्मुक परवत था सुग्रीव वहीं रहते थे कबंद और शेवरी की बात दोनों भाईयों को याद थी दोनों ने सुग्रीव से मिलने की सला दी थी कहा था कि वे सीता की खोज में सहायक होंगे दोनों राजकुमार शीगरता से वहाँ पहुचना चाहते थे सुग्रीव का मूल निवास रिश्मुक परवत नहीं था किश्किन्दा था रिश्मुक में वह निर्वासन में अपना समय बिता रहे थे सुग्रीव किश्किन्दा के वानर राज के छोटे पुत्र थे बड़े भाई का नाम बाली था पिता के ना रहने पर जेश्ट पुत्र बाली राजा बना पहले दोनों भाईयों में बहुत प्रेम था राज काज में किसी बात को लेकर मन मुटा हुआ फिर ज़ड़ा हो गया इतना गंभीर कि बाली सुग्रीव को मा डालने पर उतर आया जान बचाने के लिए सुग्रीव को रिश्मुक आना पड़ा रिश्मुक आकर भी सुग्रीव का डर कम नहीं हुआ था वह चौकस रहता था विश्वास पात्र वानर सेना दिरंतर पहरे पर रहती थी सुग्रीव स्वेम भी पहरा देता था इस डर से कि कहीं बाली के गुप्चर सैनिक वहा न पहुँच जाए एक दिन सुग्रीव पहा में आ रहे होंगे सुग्रीव ने ततकाल अपने सातियों को बुलाया हमें रिश्मुक छोड़ देना चाहिए यह इस्थान अब सुरक्षित नहीं है बाली यहां भी आदम का है सुग्रीव ने अपने सातियों से कहा मैंने दो युवकों को इदर आते देखा है उनके हातों में धनुश है सुग्रीव गबराया हुआ था पर उसके प्रमुक साती हनुमान इससे सहमत नहीं थे मैं जाकर पता लगाता हूं कि वे कौन है बाली के सेना में ऐसे सैनिक नहीं है हनुमान ने भी दोनों युवकों को देख लिया था हनुमान पर सुग्रीव को भरोजा था उसने बात मान ली राम और लक्षमर पहाडी पर चड़ते चड़ते ठक गए थे वे पहाडी सुरोवर के पास रुके ठकान मिटाने मुहा धोने तबी भेस बदलकर हनुमान वहां पहुँच गए शिष्टता से प्रणाम किया पूछा आप दोनों कौन है वन में क्यूं बटक रहे हैं आपका बेस मुन्यो जैसा है लेकिन चहरे से राजकमार लगते हैं हम सुग्रीव से मिलने जा रहे हैं हमें उनकी साहिता क्या वह शक्ता है क्या आप उन्हें जानते हैं राम ने विनम्रता से पूछा प्रारंबिक बातचीत में हनुमान इस्तिती भाब गए वे अपने मोल रूप में आ गए प्रणाम करते हुए बोले मैं हनुमान हूँ सुग्रीव का सेवक उन्होंने आपका परीचे जानने के लिए यहां भेजा था लक्षमन ने उन्हें अ आने का कारण बताया यह भी बताया कि वे कबंद और शबरी की सला पर आए हैं सुग्रीव से मिलने उनसे साहता मांगने हनुमान के चहरे पर हलकी सी मुस्कुराहट आ गई कोई उस से साहता मांगने आया है जिसे स्विम साहता चाहिए हनुमान समझ गए राम और सुग्रीव की सिति एक जैसी है दोनों को एक दूसरे की साहता चाहिए वे मित्र हो सकते हैं एक आयोधिया से निर्वासित दूसरा किश्किन्दा से एक की पत्नी को रावन उठा ले या दूसरे की पत्नी उसके भाई ने चीन लिए दोनों के पिता नहीं है हनुमान ने राम और लक्ष्मन को कंधे पर बैठाया कुछी पल में वरिश मुख के शिकर पर पहुँच गए हनुमान ने दोनों को सुग्रीव से मिलाया दोनों ने अगनी को साक्षी मानकर मित्रता का वचन लिया सुग्रीव ने कहा आज से हमारे सुख दुख साजा है राम ने सुग्रीव को सीता हरन के संबंद में बताया तो सुग्रीव अचाना कुट खड़े हुए उन्हें कुछ याद आया बोले वानुरों ने मुझे एक इस्त्री के हरण की बात बताई थी वह निश्यत रूप से सीता ही रही होगी रामण करत इसी परवत के उपर से गया था राम और लक्षमण ध्यान से उनकी बाते सुन रहे थे सुग्रीव बोलते रहे सीता स्वयम को रामण के चंगल से चुड़ाने का यतन कर रही थी वानुरों को देखकर उन्होंने अपने कुछ आभूशण नीचे फेक दिये थे गहनों की एक पोटली राम के सामने रखते हुए उन्होंने कहा देखिए क्या ये गहने सीता के हैं राम ने आभूशण तुरंट पैचान लिए कुछ गहने लक्षमण ने भी पैचाने गहने देखकर राम शोकसागर में डूब गए उनके मुँ से निकला ठिकार है मुझे हे सीते मैं संकट में तुमारी रख्षा नहीं कर सका मेरा पौरुश बल पराकरम ग्यान तुमारे काम नहीं आया सुग्रीव ने उन्हें संतावना दी सीता आवश्य मिल जाएगी मैं हर प्रकार से आपकी साहिता करूँगा मिद्र रावन का सर्वनाश निश्चित है राम के बाद सुग्रीव ने अपनी विथा कथा सुनाई बाली ने मुझे राज से निकाल दिया है मेरी इस्त्री छीन ली मेरा वद करने की चेश्टा कर रहा है संकट के समय हनमान नल और मील ने मेरा साथ दिया मुझे कभी नहीं छोड़ा उसने राम से साहिता मांगी राम बोले चिंता मत करो मित्र तुम्हें अपना राज भी मिलेगा और इस्त्री भी राम देखने में सुकुमार थे उन्हें देखकर उनकी शक्ति का पता नहीं चलता था सुग्रीव को राम के आश्वाशन पर भरोसा नहीं हुआ बाली महा बल्शाली है उसे हराना इतना असान नहीं है वह शाल के साथ रक्षो को एक साथ जगचोर सकता है राम ने कोई उत्तर नहीं दिया धनुश उठा और तीर चला दिया शाल के साथो विशाल रक्ष एक ही बान से कट कर गिर पड़े इस शक्ति पदर्शन पर सुग्रीव ने हाथ जोड लिये राम ने कहा मित्र अब कैसा विलम बाली को युद के लिए ललकार हो किशकिन्दा की राजगदी का निर्ना है उसी युद में हो जाएगा सुग्रीव चिंतित हो गए युद में बाली को हराना असंभा हो था राम भूले चिंता मत करो मित्र मैं पेड की ओट से युद देखूंगा जब तुम पर संकट आएगा तुम्हारी साहता करूंगा बाली की मृत्य मेरे ही बान से होगी वह मारा जाएगा योजना बनाकर सब किशकिन्दा पहुँच गए सुग्रीव आगे था राम लक्षमण और हनुमान छिप गए थे मेरे पीछे राम की शक्ती है सोचते हुए उसने बाली को ललका रहा बाली के क्रोद की सीमा न रही वह गरश्ता हुआ निकला आज शिकार स्वेम मेरे मूँ तक आया है मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा बीश और मल युद हुआ दोनों एक दूसरे से गुद गए युद में बाली भारी पढ़ रहा था लगता था सुग्रीव का अंतन निशित है राम पेड़ के पीछे खड़े थे दनुष हाथ में था पर उन्होंन तीर नहीं चलाया सुग्रीव वहां से किसी तरह जान बचा कर भागा सीधा रिश्यमुक परवत आकर रुका राम और लक्षमण और हनुमान भी लोटाए सुग्रीव राम पर कुपित था यह दोका है आपने मेरे साथ दोका किया है समय पर बान नहीं चलाया मैं नहीं भागता तो आज वह मुझे मार डालता राम की कठनाई दूसरी थी वे दुविधा में थे उन्हेंने सुग्रीव को समझाया तुम दोनों भाईयों के चेहरे मिलते जुलते हैं दूर से दोनों एक जैसे लगते हो मैं बाली को पहचान नहीं पाया पिना पहचाने बान चलाता तो वह तुम्हें भी लग सकता था मैं इस चूक के लिए तयार नहीं था मैं अपने मित्र को खोना नहीं चाहता था लक्षमण ने समझा बुझा कर सुग्रीव को तयार किया एक और युद के लिए राम ने कहा जौ मित्र इस बार बाली को पहचानने में चूक नहीं होगी इस बार उसका अंत निश्चित है सुग्रीव दरा हुआ था गवराट थी और राम के कहने पर तयार हो गया किश्किंदा पहुचकर उसने भाली को चुनाती थी ललकारा भाली को सुग्रीव का यह सास तारा के साथ बाली जाने लगा तो तारा ने उसे समझाने का प्रयास किया जाने से मना किया बाली ने उसकी बात नहीं मानी पैर पटकता बार ग्रूद से उबल रहा था बाली ने हाथ हवा में उठाया मुट्टी भींची हुई थी वो एक खुंसे से सुग्रीव का काम तमाम कर देता तभी राम का बान उसकी चाती में लगा वो लड़ खड़ा कर गिर पड़ा बाली के गिरने पर राम, लक्षमण और हनुमान पेड़ों की ओट से बाहर निकल आए आनन फानन में राजे विशे की तैयारियां की गई सुग्रीव को राजगद्धी मिली राम की सला पर बाली के पुत्र अंगत को युवराज का पद दिया गया राम ने सुग्रीव के लिए संबोधन बदल दिया राजगद्धी पर बैठने के बाद उन्हें मित्र नहीं कहा वानर राज कहकर संबोधित किया सुग्रीव का मन था कि राम कुछ समय वहीं रहे उनके साथ राम ने मना कर दिया कहा यह पिता की आग्या के विरुद होगा उन्होंने मुझे पनवास दिया है मैं वन में ही रहूंगा राम किश्किंदा से लौट आए वर्शारीतु के कारण आगे जाना कटिन था लंका रोहन कुछ समय के लिए स्थगित कर दिया गया इस अवधी में वे प्रश्नवन पहाड पर है वर्शारीतु बीद गया राम प्रदिक्षा कर रहे थे सुग्रीव की वानर सेना की सीता की खोज के लिए सुग्रीव ने राज तिलक के दिन राम को इसका आश्वाशन दिया था लेकिन वह अपना वचन भूल गय राग रंग में उलज गय राम चिंतित थे दुखी भी हनुमान को सुग्रीव का वचन याद था राज तिलक के दिन वे वही थे उन्होंने सुग्रीव को याद दिलाया सुग्रीव ने वानर सेना एकत्रित करने का आदेश दिया यह काम सेना पती नल को सौपा गया पंदरा दिन और बीढ गय लेकिन सीना राम के पास नहीं पहुची राम सुग्रीव के इस वैवार से शुब्द थे कुरोध में उन्होंने सुग्रीव के विनाश तक की बात कई राम को चिंतित देख लक्षमन से ना रहा गया उन्होंने धनुश उठाया तो राम ने उन्हें रोग दिया कहा सुग्रीव को बस समझाना है वह हमारा मित्र है लक्षमन किश्खिंदा चले गए वहाँ पहुचकर उन्होंने धनुश पर प्रत्यंचा चढ़ाई दोरी खीच कर छोड़ी उसकी टंकार से सुग्रीव काप गया धनुश की टंकार सुनते ही उसे राम को दिया वचन पुना याद आ गया तारा ने सला दी कि वे तत्काल जाकर राम से मिले शमा याचना करें सुग्रीव ने ऐसा ही किया राम के पास जाने से पूर्व सुग्रीव ने हनुमान को आवशक निर्देश दिये वानर सेना इकत्र करने का आदेश इस पार सुग्रीव सेना इकत्र होने तक नहीं रुखे तुरंत निकल पड़े लक्षमन के पीछे पीछे राम के सामने जाकर भैबीत वानर राज ने उनसे छमा मांगी अपनी चूक के लिए राम ने उन्हें उठा कर गले लगा लिया राम और सुग्रीव बात कर ही रहे थे कि उच्छल कूद करती वानर टोलियां वहाँ आप पहुची हनुमान के साथ लाको वानर थे जामबंद के पीछे भालूओं की सेना इसके बाद लंका रोहन की योजना बनी वानरो को चार टोलियों में बाटा गया अंगत को दक्षिन जाने वाले अग्रिम दल का नेता बनाया गया उस दल में हनुमान नल और नील भी थे राम की यही इच्छा थी उन्होंने कहा वानरो की सेना भीजने से पहले चतुर और बुद्धिमान दूतों को लंका भीजा जाए यही उचित है राम और सुग्रीव की चहजकार करते वानर अपनी निर्धारित देशाओं की और चल पड़े दक्षिन जाने वाले दल को राम ने रोक लिया उन्होंने हनुमान को अपने पास बुलाया अपनी उंगली से अंगूठी उतार कर उन्हें दे दी अंगूठी पर राम का चिन था जब सीथा से पहचान जाएंगी समझ जाएंगी मैंने तुम्हें भेजा है तुम मेरे दूठ हो दक्षिन की टोली किशकिंदा से चली अंगद और हनुमान आगे आगे चल रहे थे चलते चलते वे ऐसे स्थान पर पहुँच गये जिसके आगे भूमी नहीं थी केवल जल था विशाल लहरों की गरज कपा देती थी समुद्र को देखकर सबका साहस जवाब देगया वानर ठक हार कर वहीं बैड़ गये वानर राम के बारे में चर्चा करने लगे अंगद ने कहा राम की सेवा में प्राण भी चले जाए तो दुख नहीं होगा जटायू ने अपनी जान दे दी हम भी पीछे नहीं हटेंगे तब ही एक विशाल गिद पहाडी के पीछे से निकला वह जटायू का भाई था संपाती उसने कहा सीता लंका में है मैं जानता हूं रावण उन्हें लेकर गया है आप लोगों को यह समुद्र पार करना होगा सीता तक पहुचने का बस यही एक रास्ता है सीता की सूचना मिलने से प्रसन हुआ वानरदल फिर निराश हो गया समुद्र सामने था विकराल था उसे कौन पार करेगा कैसे करेगा अंगद उदास हो गये लक्ष सामने था पर विकट था उन्हें कुछ सूज नहीं रहा था बूरा संपाती उनकी साहता कर सकता था पर इस आयू में इतनी लंबी उडान संभाव नहीं थी वानरदल असमंजस में पढ़ गया अंगद ने पहले ही कह दिया था कि काम पूरा किये बिना कोई किश्किंदा वापस नहीं आएगा वे ना आगे जा सकते थे ना पीछे वे एक दूसरे की ओर देख रहे थे इस दल में सबसे बुद्धिमान जामवत थे सब उनके पास गए उनके पास भी इस कठिन प्रश्न का कोई उत्तर नहीं था तभी जामवन की दृष्टी हनुमान पर पड़ी वह सबसे दूर बैठे थे चुप चाप जामवन जानते थे कि यह काम हनुमान कर सकते हैं वे पवन पुत्र हैं उनकी शक्ति अबार है लेकिन उन्हें स्वैमिस का नुमान नहीं है उनकी सोई हुई शक्ति जामत ने जगाई कहा हनुमान आपको जाना होगा यह कारिक केवल आप ही कर सकते हैं सबकी आँखें उन्हें पर टिग कर तो दोस्तों यहां पर हमारा नवा पार्ट समाप्त होता है और अगली शनीवार मैं एक बार फिर से आपके समक्ष हाजिर होंगा अगला पार्ट ले करके जिसका शीरशक है लंका में हनुमान तब तक रखें अपना बैतर ख्याल राम राम